वॉर जोन में आ गया ईरान। Israel पर पहली मिसाइल लॉन्च। खाड़ी में यूएस सैन्य अड्डे फर्स्ट टारगेट। शहाब 3 से दहलेगा Israel. सेज्जिल से उड़ेंगे यूएस के जंगी बेड़े। ईरान Israel टक्कर, ट्रंप लाएंगे बड़ा ट्विस्ट। विस्फोटक विध्वंसक हथियार, महाविनाशकारी प्रहार। इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड्स कोर ने युद्ध का ट्रेलर दिखा दिया है। समंदर में ईरान अपने दुश्मनों को मुंहतोड़ जवाब देने उतर गया है। बैटलशिप, मिसाइलें, डिस्ट्रॉयर और महाविनाशकारी हथियारों से लैस ईरानी नेवी तहलका मचा रही है। Israel और अमेरिका से टक्कर लेने का ऐलान भी ईरानी नेवी के टॉप कमांडर्स ने कर दिया है। लेकिन ईरान के तैश में आते ही अमेरिका बैकफुट पर चला गया। बाइडन ने ईरान के जवाबी हमले पर क्या कहा, बहुत गौर से देखिएगा।
What's your message to Iran? Mr. President, what's your message to Iran? Any thoughts on former President Trump saying? What's your message to Iran? Mr. President, what's your message to Iran? Any thoughts on former President Trump saying?
Israel भी ईरान के गुस्से और बदले की आग को देख थर्रा गया है, लेकिन ईरान अब रुकने वाला नहीं है। किसी भी चाल में फंसने के लिए खामनेई रेडी नहीं है, क्योंकि ईरान में घुसकर हानिया का मर्डर, गाजा में मोहम्मद दईफ का सफाया, लेबनान में हिजबुल्लाह की पिटाई, यमन में हूथियों पर हमले, क्या क्या बर्दाश्त करेगा ईरान? ईरान के बर्दाश्त की हद पार हो गई है। ईरान के पास जवाब देने के सिवा कोई और रास्ता नहीं बचा है। ईरान सब्र का और इम्तिहान देने के लिए तैयार नहीं है। ईरान के सर्वेसर्वा अली खामनेई ने Israel को, अमेरिका को और उसका साथ दे रहे अरब देशों को अपनी मिसाइल ताकत का एहसास कराने का मन बना लिया है।
ईरान धमकी की बजाय अब धमाके के मंसूबे बना चुका है। लेकिन ईरान के पलटवार से मचने वाली तबाही का अनुमान लगाने के बाद अमेरिका ने युद्ध पर ब्रेक लगाने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। सही मायने में कहा जाए तो सुपर पावर ने ईरान के आगे सरेंडर कर दिया है। प्रेसिडेंट जो बाइडन का यह बयान फिर सुनिए, सिर्फ एक शब्द में उनका खौफ जाहिर हो रहा है। ईरान को जब से रूस से हथियार और सपोर्ट मिला है तब से ईरान अटैकिंग मोड में है। ईरान और israel के बीच युद्ध का माहौल बनने के बाद रूस ने ईरान की 15 साल पुरानी डिमांड पूरी करते हुए उसे S-400 air defence system देने का ऐलान कर दिया। S-400 दुनिया का सबसे advance anti air defence system है। S-400 air defence missile system आसमान से घात लगाकर हुए हमलावर मिसाइल को पल भर में राख कर देता है। S-400 से ईरान आसपास के बड़े इलाके पर नजर रख पाएगा। S-400 की सबसे खास बात यह है कि इसे कहीं भी मूव करना आसान है। S-400 को नाटो द्वारा SA-21 Growler long range defence missile system कहा जाता है। पुतिन का बाहुबली कहा जाने वाला S-400 -70 degree तक तापमान में काम करने में सक्षम है। रूस के साथ पाकिस्तान भी ईरान के सपोर्ट में उसे शाहीन 3 मिसाइल देने की प्लानिंग कर चुका है। शाहीन 3 पाकिस्तान की सबसे खतरनाक मिसाइल है। 19.3 मीटर लंबी इस मिसाइल की रेंज 2750 किलोमीटर है। यानी israel क्या, उसके आसपास के अमेरिकी सैन्य अड्डे भी ईरान की रेंज में होंगे।